Hello friends, welcome my YouTube channel में हमसे का स्वागत है। फिर से मैं एक नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग और शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। यानी कि आज की जो अपडेट होने वाली है वो बाबा फरीद यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। यानी कि BFUHS की तरफ से वैकेंसी दी गई है, Baba Farid Kot university of health science Faridkot, ठीक है। इसकी तरफ से वैकेंसी आपको दी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपकी स्टाफ नर्स की पोस्ट रहेगी, लेकिन सिलेक्शन प्रोसेस आपका देख लीजिएगा इंटरव्यू के आधार पर रहने वाला है। यानी कि आपका यहाँ पर कोई भी जो एग्जाम है वो नहीं होगा, बिना एग्जाम के आपकी जो भर्ती है वो करवाई जाएगी। तो ये आपके लिए सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर रहने वाली है। तो सभी साथियों से यही निवेदन रहेगा कि इस वैकेंसीज को आप यहाँ पर जरूर से अप्लाई कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको दिया गया है 27 मई तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि 27 मई तक आप इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसी आपको देख लीजिएगा, प्रोजेक्ट टेक्निकल सपोर्ट यानी कि फार्मासिस्ट और स्टाफ नर्स की पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दी गई है, ठीक है। आपको देखने को मिलेगी जो फार्मासिस्ट वाले कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को भर सकते हैं, जो स्टाफ नर्स वाले कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसी को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में इस वैकेंसीज के बारे में सारी चीज़ डिटेल में आपको बताने वाला हूं। इस वीडियो के अंदर एक एक पॉइंट आपको यहां पर क्लियर करूंगा। तो जो भी मेरा प्यारे साथी इस वीडियो के साथ नया जुड़ा है या चैनल के साथ नया जुड़ा है वो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको टाइम से सारी अपडेट मैं आपको ऐसे ही लाता रहूंगा, ठीक है। और सभी साथियों से निवेदन है कि रेगुलरली आप सपोर्ट करते रहिए। आप सभी के लिए रेगुलरली नर्सिंग फील्ड से रिलेटेड जितनी भी अपडेट है सारी आपके पास मैं टाइम से प्रोवाइड करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको एप्लीकेशन फीस है वो आपको दी गई है। जनरल कैटेगरी की एप्लीकेशन फीस आपको सत्रह सौ सत्तर रुपये रहेगी, एससी कैटेगरी की आठ सौ पिचासी रहेगी। इस प्रकार से आपको जो एप्लीकेशन फीस है वो आपकी रहने वाली है और आपका इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। बाकी आपको कोई भी यहाँ पर एग्जाम वगैरह वो आपको बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं देना है। तो ये आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी रहने वाली है कि बिना एग्जाम आपका यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपका रहने वाला है। उसके बाद में देख लीजिएगा, हम बात करते हैं फार्मासिस्ट की पोस्ट के बारे में, डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई करेगा। तो मैक्सिमम एज लिमिट के बारे में अगर मैं डिस्कस करूँ तो पैंतीस ईयर इसकी क्या मानी गई है, आपकी जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो आपकी यहाँ पर मांगी गई है। बात करें सैलरी के बारे में तो अट्ठाईस हजार प्लस आपको यहाँ पर पच्चीस सौ बीस आपको अनाउंस दिया जाएगा। तो टोटल आपकी तीस हजार पाँच सौ बीस रुपये पर मंथ के हिसाब से जो सैलरी है फार्मासिस्ट की वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई कर पाएगा। तो graduate in the pharmacy with the three year pharm experience in the pharmacy, ठीक है। यानी कि जो डी फार्मा बी फार्मा वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि जिन कैंडिडेटों ने फार्मेसी कर रखा है वो कैंडिडेट यहाँ पर वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए आपके पास फार्मेसी के अंदर, तो वो भी साथ ही इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल अगर मैं क्वालिफिकेशन की यहाँ पर बात करूँ तो जो डिजायरेबल आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है वो रहने वाली है अगर आपके पीडियाट्रिक नर्सिंग अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, यानी कि नियोनेटल या फिर अगर पीडियाट्रिक नर्सिंग एक्सपीरियंस है तो वो आप एक्सपीरियंस एक बार जरूर लगा दें, आपको बेनिफिट मिलने वाला है। वर्किंग नॉलेज डाटा एंट्री होगा कंप्यूटर के अंदर अगर आपको नॉलेज है तो वो आप यहाँ पर कंप्यूटर का भी अपना एक्सपीरियंस जरूर लगा दीजिएगा, क्योंकि आपको हो सकता है प्रायोरिटी यहाँ पर दे दी जाए। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करेंगे नर्स के बारे में, यानी कि स्टाफ नर्स की पोस्ट के बारे में अगर मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करके बताऊँ तो मैक्सिमम एज लिमिट आपकी यहाँ पर क्या रहेगी, तीस ईयर आपकी जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। यानी कि आपको स्टाफ नर्स के लिए मैक्सिमम एज लिमिट आपकी तीस ईयर रहेगी। सैलरी के बारे में अगर मैं बात करूं तो बीस हजार प्लस अठारह सौ प्लस अनाउंस आपकी दिए जाएंगे, तो सैलरी आपकी यहाँ पर बहुत ही अच्छी खासी रहने वाली है। बात करेंगे मिनिमम क्वालिफिकेशन के बारे में कि कौन कौन कैंडिडेट इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ असेंशियल क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा, वो असेंशियल तो जीएनएम है ही, ठीक है। इसके अलावा, ठीक है, यानी कि जीएनएम की वैकेंसी के अलावा अगर बाकी साथी भी भरना चाहते हैं, जैसे बीएससी नर्सिंग हो गया, पोस्ट बीएससी नर्सिंग हो गया, ठीक है, तो ये कैंडिडेट भी क्या कर पाएंगे, इस वैकेंसीज को आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जीएनएम वाले कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सबसे इंटरेस्टिंग और अपॉर्चुनिटी आपको मैं यहाँ पर बता दूं कि जीएनएम वाले साथियों के पास यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, यानी कि बाबा फरीदकोट है जो यूनिवर्सिटी है, इसके अंदर आपको यहाँ पर कोई भी जो एक्सपीरियंस है वो नहीं मांगा गया है। विदाउट एक्सपीरियंस आप क्या कर पाएंगे, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ड्यूटी देख लीजिएगा कि नर्स की ड्यूटी यहाँ पर क्या क्या रहने वाली है। मॉर्निंग, इवनिंग, नाइट शिफ्ट, तीनों शिफ्ट आपकी रहेंगी, ठीक है। सबसे पहले स्टडी ऑब्जेक्ट्स के रिक्रूटमेंट के बारे में और रिटर्न इन्फॉर्मेशन कंसल्टेंट के बारे में, इक्विपमेंट के बारे में, कलेक्शन ऑफ डाटा के, ये सारे आपकी क्या रहने वाली हैं, ड्यूटीज रहने वाली हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये आपकी जो सारी हैं ये ड्यूटी रहेंगी। स्टाफ नर्स की आपकी पोस्ट रहेगी, इंटरव्यू के आधार पर आपकी पोस्ट रहने वाली है, कोई भी आपका जो एग्जाम है वो नहीं होगा। सबसे बड़ी और इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी आपको यही देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपका कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है। आपके लिए बिल्कुल ऐसे ही शानदार शानदार जो वैकेंसियां हैं वो आपके पास मैं लाता रहता हूँ, ठीक है। एप्लीकेशन फीस के बारे में मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। दोनों जो फार्मासिस्ट और जो स्टाफ नर्स की कैटेगरी वैकेंसी है, दोनों की आपकी जो एज लिमिट है वो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर बताई गई है। तो फार्मासिस्ट की तो है आपकी पैंतीस और स्टाफ नर्स की आपकी तीस ईयर जो एज लिमिट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर देख लीजिएगा आपका इंटरव्यू के आधार पर क्या होगा, सिलेक्शन होगा, बाकी आपको यहाँ पर कोई भी एग्जाम वगैरह नहीं दिया देना पड़ेगा। Application on the prescribe forma, यानी कि यहाँ पर आ, क्या दिया गया है आपको, परफॉर्मा आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है कि उसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद self attested photocopy of the certificate, यानी कि आपको आपने जो भी मार्कशीट और डिग्री एक्सपीरियंस जो भी आपने कोर्स किया है उनकी सभी की आपको फोटोकॉपीज लगा के और जो परफॉर्मा आपको दिया गया है उस परफॉर्मा के साथ अटैच करके आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पर क्या करना है, आप, आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। आपको यहाँ पर ऑनलाइन माध्यम से एप्लीकेशन फॉर्म को ना करके आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म को परफॉर्मा के अंदर भर के उसके आधार पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करना है। नॉन रिफंडेबल आपकी क्या रहेगी, पोस्ट रहेगी, यानी कि आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फीस आपकी यहाँ पर रिफंड नहीं होने वाली है, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सारी चीजें, अगर यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है, अगर मान लीजिए आप कभी अगर वैकेंसी या फिर इस पोस्ट को आप छोड़ना चाहते हैं तो आपको एक मंथ पहले आपको क्या देना पड़ेगा, लीव आपको देना पड़ेगा।
जॉब के लिए यानी कि जॉब को छोड़ने के लिए आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा एक मंथ पहले, सूचित करना पड़ेगा। और उसके बाद में आप अगर चाहते हैं, ठीक है, इस वैकेंसी को छोड़ना या फिर इस जॉब को छोड़ना, तो आप यहाँ पर छोड़ सकते हैं। इसमें देख लीजिएगा आपको दिया गया है एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। बीस मई को आपका जो नोटिफिकेशन है ये आपका यहाँ पर रिलीज हुआ था, ठीक है। रिक्रूटमेंट नोटिस आपका जारी किया गया था। लास्ट डेट के बारे में आपको मैं फिर से अपडेट कर देता हूँ। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो आपकी रहने वाली है सत्ताईस मई। सत्ताईस मई आपकी क्या रहेगी, लास्ट डेट रहेगी। तो सत्ताईस मई तक आप क्या कर दें, इस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर दें, क्योंकि अगर उसके बाद में आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं होगा, या फिर अगर एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा तो वो बाकी आगे की जो प्रोसेस है वो आपकी यहाँ पर रुकी की रुकी रह जाएंगी। तो इसलिए सभी साथियों से निवेदन यही रहेगा कि 27 मई तक इस वैकेंसी को अप्लाई कर दें। और आप सभी साथियों से बस मेरा एक ही अनुरोध रहेगा, रेगुलरली आप सपोर्ट करते रहें। मैं आपको उस टाइम से सारी अपडेट रेगुलरली अपडेट यहाँ पर लाता रहूँगा, सारी चीज़ें आपको रेगुलरली यहाँ पर बताता रहूँगा, ठीक है। बाकी अगर किसी कैंडिडेट को कोई डाउट है तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर वहाँ भी आप कर सकते हैं। सारी आपको रेगुलरली विजिट की जा रही है, आपके कमेंट भी देखे जा रहे हैं, सभी के यहाँ पर जवाब दिए जाएंगे, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, जय हिंद। को बताई जाएंगी। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, जय हिंद।